Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही elegant and simple makeup look. यहाँ पे मैं स्टार्ट करूँगी फेस क्लीन करने के साथ। फेस को क्लीन करने के बाद मैं सबसे पहले आई मेकअप करने वाली हूँ। सो, यहाँ मैंने जो यूज़ किया है वो है इनग्लॉट का आई बेस। आई बेस लगाने के बाद मैंने उसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर दिया है। यहाँ मैंने लिया है मैक का N C forty five number compact powder जो मैं यूज़ करने वाली हूँ एज अ ट्रांजिशन कलर। मैं इसको लगाने वाली हूँ एक फ्लफी ब्रश की मदद से। इनर कॉर्नर में जो आईलिड एरिया है वहाँ पे मैं यूज़ करने वाली हूँ फाइन पिगमेंट, जिससे एक पॉप आएगा आईज में। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे हुडा ब्यूटी का आई शेडो पैलेट, जिसमें से मैंने यूज़ किया है ये dark brown colour. Dark brown colour मैंने इसलिए लिया है ताकि जो मेरा आई शेडो है उसको और डेप्थ मिले। और सेम वी शेप में जा रही हूँ मैं, फिर से आईज़ को और ज़्यादा डिफाइन कर रही हूँ। सेम जहाँ पे मैंने ब्राउन लगाया था, अभी मैं ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ और आईज़ को और भी डिफाइन करके कॉन्टोर दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है एम्ब्रॉयसिस का मॉइस्चराइज़र, जो कि एक बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। ये आपके ड्राई स्किन से लेके कॉम्बिनेशन स्किन और नॉर्मल स्किन तक चल जाता है। फेस यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ही ड्राई है, इसलिए मैंने यूज़ किया है नायका का ये ग्लो बूस्टिंग ऑयल, जिससे मेरे को स्किन में थोड़ा और मॉइस्चराइजेशन मिल जाएगा। ऑयल लगाने के बाद यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ शॉपेरल का जी पैलेट। यहाँ पे भी पिगमेंटेशन है। मैंने ये स्टिपलिंग ब्रश की मदद से कंसीलर लगा दिया है। एज यू कैन सी, जो कंसीलर मैंने लिया है उसमें हल्का सा ऑरेंज का टिंट है, जिसकी वजह से मुझे अलग से करेक्टर लगाने का ज़रूरत नहीं है। मैं डायरेक्टली कंसीलर से यहाँ पे पिगमेंटेशन पे काम कर सकती हूँ। कंसीलर लगाने के बाद यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ हुडा ब्यूटी का फॉक्स फिल्टर फाउंडेशन, और जो फाउंडेशन मैंने लगाया है शेड है जिंजर ब्रेड। यहाँ पे मैं मॉडल के एग्जैक्ट शेड पे काम कर रही हूँ, मैं उनको गोरा नहीं बना रही हूँ, मैं उनके एग्जैक्ट टोन पे काम कर रही हूँ। तो जो फाउंडेशन मैंने लिया है वो उनके एकदम स्किन के कलर के हिसाब से है। सो ये ब्रश की मदद से, फाउंडेशन ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से पहले मैं उनके हर एरिया ऑफ द फेस में ये फाउंडेशन लगा दूंगी। फाउंडेशन अच्छे से लगाने के बाद मैं ये डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन को पूरे अच्छी तरीके से फेस में ब्लेंड आउट करने के लिए। डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर सबसे अच्छा होता है यूज़ करने के लिए, क्योंकि वो हमारा ज़्यादा प्रोडक्ट खींच नहीं लेता है ब्लेंडर्स में। और जब हम लोग ड्राई यूज़ कर रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा वेट यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे ट्रबल्स आ सकते हैं। तो always use the damp beauty blender. यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ हुडा ब्यूटी का टैंटोर, जो है मीडियम शेड पे। यहाँ मैंने लगा दिया है इनके चीक बोन्स को हाईलाइट करने के लिए कॉन्टोर, फिर जॉ लाइन्स पे भी थोड़ा सा मैंने ब्लेंडिंग कर दिया है और मैंने लगा दिया है इसको फोरहेड पे भी।
फिर मैं यहाँ पे इनका नोज़ कॉन्टूरिंग कर रही हूँ एक पतले ब्रश की मदद से। नोज़ कॉन्टूरिंग के लिए मैंने पहले कॉन्टूर को अच्छे से शेप में एक लाइन में नोज़ को डिफाइन कर दिया है। फिर मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से, सेम डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको ब्लेंड आउट कर दूंगी, मेकिंग श्योर कि कहीं पे भी कॉन्टूर ज़्यादा हार्श ना लगे। यहाँ पे मैंने लिया है टार्ट का शेप टेप कंसीलर और ये शेड है मीडियम अगेन। इसको मैं यूज़ कर रही हूँ इनका टी जोन ब्राइटन करने के लिए, मतलब एक फोकस एरिया देने के लिए सेंटर ऑफ द फेस में। अगर आप देखेंगे कॉन्टूर जिस तरीके से हम लोग शेडो क्रिएट करने के लिए लगाते हैं, उसी प्रकार से यहाँ पे जो हम लोग कंसीलर लगा रहे हैं वो लाइटर शेड में है, एक दो शेड लाइट है इनके फाउंडेशन के हिसाब से। वो क्या करेगा, इनके फेस को एक सेंटर में एक ब्राइटनेस देगा। आफ्टर कंसीलर यहाँ पे सारे प्रोडक्ट, क्रीम प्रोडक्ट को सेट करने यहाँ पे मैंने ले लिया है हुडा ब्यूटी का लूज पाउडर जिसका शेड नेम है कुनाफा, और जहाँ पे भी ज़रूरत है इनके फेस में मैंने इसको लगा दिया है to set the foundation, concealer, everything in place. After setting the face with our loose powder, मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फिजिशियन फार्मूला का कॉन्टूर अगेन फिर से। जहाँ पे भी हमने पहले जो क्रीम कॉन्टूरिंग लगाया था उसी एरिया में सिमिलर वे में मैं यहाँ पे पाउडर कॉन्टूर लगा रही हूँ, जस्ट उस कॉन्टूर को और थोड़ा डिफाइन और सेट करने के लिए। हो जाने के बाद यहाँ मैंने यूज़ किया है आई मैजिक का blush palette. This is one of my favourite blush palette. ये जो ब्लश पैलेट है बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, बहुत अच्छा कलर इसका आता है। यहाँ पे मैं मॉडल के अंडरटोन के हिसाब से ले रही हूँ ये अर्दी कलर जो है ऑरेंज शेड में। यहाँ पे उनके एप्पल ऑफ द चीक से होते हुए टेम्पल तक जा रही हूँ और ब्लश का अप्लाई कर रही हूँ। ब्लश एक ऐसी चीज़ है जितना आपको पसंद है आप लगा सकते हो, बट मेक श्योर कीजिएगा कि जो कलर आप चूज़ कर रहे हो वो आपके अंडरटोन के हिसाब से हो। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ले लिया है ऑफ्रा का highlighter. This is one of my favourite highlighter again, बहुत अच्छा ग्लो देता है फेस में। हाईलाइटर का जो कलर मैंने यूज़ किया है वो मैंने बहुत ही सिमिलर टू ब्लश का कलर यूज़ किया है, but if we have to use we can also use a bronze colour highlighter for my model. Highest point of the face में हम लोग पूरी तरह से हाईलाइटर को अच्छे से लगा देंगे। हाईलाइटर लगाने के बाद यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ ए बी एच का ब्राउ फिलर जिसका शेड है इबोनी। क्योंकि मॉडल के brows if you see naturally बहुत ही थिक है और अच्छे हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा प्रोडक्ट लगाने का ज़रूरत नहीं है और शेप भी इनका बहुत ही अच्छा आर्च शेप में है, तो मैं जस्ट सेम शेप को मेंटेन करते हुए जस्ट अ नेचुरल फीलिंग दे रही हूँ आईब्रोज में और एक्स्ट्रा कुछ भी ड्रॉ नहीं कर रही हूँ।
After doing the eyebrows next मैं मूव आउट करी हूँ लाइनर पे और मैं यहाँ पे कोई भी बेसिक विंग लाइनर नहीं लगा रही हूँ, मैं थोड़ा एंगल लाइनर दे रही हूँ क्योंकि आई मेकअप बहुत ही सिंपल है तो लाइनर थोड़ा सा मैं ड्रामेटिक कर रही हूँ। With the help of a very thin brush, ये ब्रश मेरा सिग्मा का है बट आप कोई भी थिन ब्रश जैसे वेगा का भी यूज़ कर सकते हो। और ये जो आईलाइनर मैंने यूज़ किया है वो है पॉट लाइनर फ्रॉम इनग्लॉट। पहले मैं एक लाइन ड्रॉ करके आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर तक लाइन ड्रॉ करके उसको अच्छे से फिल कर रही हूँ। फिर एक एंगल दे के आउटर कॉर्नर में मैं एक पेंसिल ब्रश की मदद से आईलाइनर को स्मज आउट करने वाली हूँ। With the help of same brush मैं इनग्लॉट के जो लाइनर है उसको आउटर कॉर्नर से नीचे की तरफ भी स्मज कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि एक कंटिन्यूएशन आएगा और, और स्मज लाइनर का इफेक्ट लोअर लैश लाइन में भी दिखेगा। आइज़ को और एक्सटेंडेड लुक देने के लिए इनर कॉर्नर पे एक हल्का सा वी ड्राइंग कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने पेंसिल ब्रश की मदद से फिर से ब्राउन कलर लिया है हुडा ब्यूटी के पैलेट से और लोअर लैश लाइन पे लगा। With the help of a lash curler आपको हमेशा मस्कारा लगाने से पहले लैश को कर्ल कर लेना है। तो दोनों लैशेस को मैंने यहाँ पे अच्छे से कर्ल कर दिया है। कर्ल करने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैक का मस्कारा। मस्कारा लगाने के बाद हम लोग यहाँ पे लगाने वाले हैं false lashes, because without false lashes कोई भी मेकअप एकदम कंप्लीट नहीं लगता है। फॉल्स लैशेस लगाने से मेकअप का लुक अलग ही लेवल पे जाता है। फॉल्स लैश को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे मैंने यूरो पेरिस का ग्लू लगाया है। मुझे यूरो पेरिस का ग्लू पसंद है क्योंकि उसमें ब्रश मिलता है। ब्रश की हेल्प से आई लैशेस के वैन में ग्लू लगाना बहुत ही ईजी हो जाता है। और ये जो मैंने लैशेस लगाए हैं वो है आई मैजिक के, नंबर है सेवन। यहाँ पे लिपस्टिक लगाने से पहले लिप को अच्छे से फिल कर दूंगी लिप लाइनर से। फिर मैं यहाँ पे लगा रही हूँ पारुल गर्ग का लिपस्टिक जिसका शेड है हिबिस्कस। इनके अंडरटोन के हिसाब से डार्कर शेड इन पे बहुत ही प्यारे लगेंगे as you can see. And here's the final look. I hope you guys enjoyed this tutorial. अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Do subscribe to my channel. See you in the next one. Bye.